नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
दोस्तों, history का हम revision कर रहे थे और revision हम लोग किस प्रकार से कर रहे हैं, तो ये history का compilation का पूरा PDF है जिसे कि आप रोज देखते हैं। इसमें तीनों ही पार्ट history के मौजूद हैं, मतलब एंशिएंट भी है, medieval भी है और modern भी है। तीनों को हम एक एक करके देखेंगे। इस समय हमारी जो जर्नी है वो एंशिएंट इंडिया में चल रही है और एंशिएंट इंडिया में हम लोग इस समय बुद्धिज्म को देख रहे हैं। गौतम बुद्ध और उनकी जो टीचिंग्स हैं उनके बारे में हमने ज्ञान प्राप्त किया है। अब यहाँ पर जो बौद्ध साहित्य है यानी बुद्धिस्ट जो लिटरेचर है उसकी जानकारी हम लोग हासिल करेंगे। और जब भी बौद्ध साहित्य की बात आती है तो उसमें त्रिपिटकों का नाम आता है। जो त्रिपिटक है, त्रिपिटक का मतलब क्या? तीन पिटारे। पिटारे का मतलब है खजाना या संग्रह, पोटली आप कह सकते हैं, जिसमें बहुत सारी कीमती चीजें भरी हुई हो। आप लोग सुने होंगे जादू का पिटारा, तो इसका मतलब क्या है? इसके अंदर बहुत सारी महत्वपूर्ण चीजों को एक जगह इकट्ठा किया गया है। तो जो त्रिपिटक है उनका वर्णन यहाँ शुरू होगा और त्रिपिटक पाली भाषा में लिखे गए थे, मतलब ये पाली लिटरेचर के अंतर्गत आते हैं। तो इसकी जानकारी हम लोग प्राप्त करेंगे। यह जो पूरी सीरीज है इसका PDF ENGLISH MEDIUM का है और इसकी जो एक्सप्लेनेशन होती है वो बाइलिंगुअल होती है। हिंदी माध्यम वाली जो श्रृंखला है वो लगातार पैरेलल रूप से चल रही है। चैनल पर पूरी प्लेलिस्ट उपलब्ध है और उसमें दोनों ही प्रकार के जो वीडियोज़ हैं वो अवेलेबल हैं, आप जाकर देख सकते हैं। जो पेड कोर्सेज हैं उन्हें अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर हैं, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। और इतने प्रकार के प्रोग्राम चलते हैं और वीडियोज़ अगर आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर करने में मत चूकिए और कमेंट बॉक्स में अपने विचारों को साझा करिए। ये कुछ बातें हैं और ये फ्री वाला जो टेलीग्राम का ग्रुप है इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको लगातार मिलती रहती है। चलिए आगे चलते हैं। ये लोगो है और ये वेबसाइट है, आप रोज ही देखते हैं। इंडेक्स को आप एक बार देख लीजिए, इसमें बुद्धिज्म पे हम लोग इस समय टिके हुए हैं। वैदिक एज को हम लोग पार कर चुके हैं। इसके बाद जैन धर्म के बारे में भी देखना बाकी है। ये जो ग्रीन कलर का बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है इसमें त्रिपिटकों का नाम लिखा हुआ है और उन्हें कैटेगराइज किया गया है। तो देख लीजिए, in order to preach the doctrine of Buddhism, Buddhism का मतलब यहाँ गौतम बुद्ध से है। The Buddhist compile a new type of literature, ये नए प्रकार का एक साहित्य था। जितने भी बौद्ध साहित्य हैं मतलब बुद्धिस्ट लिटरेचर है उसमें ये नया था। और ये किस भाषा में है तो पाली भाषा में है, इसकी लैंग्वेज याद रखिएगा। ये त्रिपिटक कहलाया। त्रिपिटक क्यों कहलाया? क्योंकि इनकी संख्या तीन है, इसलिए त्रि, त्रि शब्द जो है वो तीन को डिनोट करता है। और इसकी जो कैटेगरीज है वो यहाँ डिवाइड है। सुत्त पिटक है, विनय पिटक है और अभिधम्म पिटक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि इनके अंतर्गत है क्या, मतलब ये पिटक जो है ये इतने, अ, शानो शौकत के साथ यहाँ लिखे गए हैं, तो इसके अं-, अंदर ऐसी कौन सी बातें हैं जिस, अ, जिसकी वजह से इनका इतना ज़्यादा महत्व है। तो देखिए, पाली साहित्य में जो जितना भी साहित्य है, जितना भी लिटरेचर है, वो इन्हीं तीन पिटकों के अंतर्गत वर्गीकृत है।
इसे क्लासिफाइड किया गया है और यहाँ उसकी जानकारी आप देख रहे हैं। पहले सुत्त पिटक के बारे में दिया हुआ है, इसे जूम कर लीजिए और देखिए। Sutta Pitaka contain the saying and teachings of Buddha. यह जो सुत्त पिटक है इसमें बुद्ध के उपदेश हैं, उनकी जो टीचिंग्स हैं या जो भी शिक्षाएं उन्होंने दी हैं वो सब यहाँ पे संग्रहित है। और इनकी जो टोटल संख्या है वो पांच है। सुत्त पिटक जो है वो पांच अलग-अलग भागों में बटे हुए हैं। पांच जो नाम है वो यहाँ दिए नहीं हैं, उसे सुन लीजिए और नोट कर सकते हैं तो कर लीजिए। देखिए, दीर्घ निकाय है, मध्यम निकाय है, ये सब निकायों के नाम से हैं, जितने हैं सबका, सबके नाम के आगे निकाय जुड़ा हुआ है। तो दीर्घ निकाय है पहला वाला, उसके बाद दूसरा जो है वो मध्यम निकाय है, मध्यम, इसमें आधा ज रहेगा और फिर झ रहेगा। इसके बाद संयुक्त निकाय है, संयुक्त निकाय ये तीसरा है सुत्त पिटक में। इसके बाद अंगुत्तर निकाय है, चौथे नंबर पे कौन है? अंगुत्तर निकाय। ये क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व जो इतिहास है उसका वो अंगुत्तर निकाय से हमें प्राप्त होता है। खासतौर पे महाजनपदों की जो history है उसका बेस यही है। इसके अलावा जैन ग्रंथ जब हम पढ़ेंगे, जो जैन लिटरेचर है, तो उसमें हम लोग भगवती सूत्र को पढ़ेंगे। इसके बाद जो पांचवा वाला है वो है खुद्दक निकाय। पांचवें नंबर पे कौन है? खुद्दक निकाय है। तो कुल मिलाकर ये पांच हुए ना, पांच कौन कौन से हैं? दीर्घ निकाय है, मध्यम निकाय है, संयुक्त निकाय है, अंगुत्तर निकाय है और खुद्दक निकाय है। ये सब हिस्से हैं किसके? सुत्त पिटक के। ये पहला हो गया। इसके बाद विनय पिटक के बारे में देखिए, जो दूसरा वाला हिस्सा है वो ये कोने में छिपा हुआ है, ये देखिए विनय पिटक। इसमें क्या है? तो इसमें जितने भी रूल्स हैं संघ में प्रवेश करने के या संघ में सदस्य बने रहने के, जितने भी रूल और रेगुलेशन है वो सब विनय पिटक में सम्मिलित है। संघ के नियमों पर ही आधारित है और इसके चार पार्ट हैं। कौन कौन सा? तो पति मोक्ष है, मोक्ष का मतलब मोक्ष होता है, ठीक है। तो यहाँ देख लीजिए, ये विनय पिटक है, ये वाला कोने वाला। इसमें जितने भी रूल्स हैं संघ के मेंबर बने, बने रहने के लिए या बनने के लिए, वो सब दिए हुए हैं। पहला वाला जो इसमें है वो है पतिमोक्ष, इसके बाद सुत्त विभंग है, दूसरा क्या है? सुत्त विभंग है। इसके बाद तीसरा जो है वो खंदक है और जो चौथा वाला है वो परिवार पाठ है। पतिमोक्ष, सुत्त विभंग, खंदक और परिवार पाठ, ये चार अंग जो है ये विनय पिटक के हैं। इसके बाद जो तीसरे नंबर का है वो है अभिधम्म पिटक, लास्ट वाला। और अभिधम्म पिटक में सिर्फ फिलॉसफी है, बुद्धिस्ट फिलॉसफी का इसमें पूरा बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है। और इसके अंतर्गत जो अभिधम्म पिटक है इसके अंतर्गत चार, माफ कीजिएगा, सात किताबें आती हैं, सेवन बुक्स इसके अंतर्गत कॉन्सिस्ट की गई हैं। यहाँ आप देख लीजिए, इसमें यमका है, इसके बाद, अ, पत्थना है, इसके बाद कथावास्तु है, ये आप लिखा हुआ देख रहे हैं, कथावास्तु है। इसके बाद ये पुग्गल पनाती है, इसके बाद धातु कथा है, विभंग है और अंत में ये धर्म संगिनी या धम्म संगिनी है। ये सब किताबों के नाम हैं, बुक्स के नाम है और इनकी टोटल संख्या है सात। और इन सब में जो बुद्धिस्ट फिलॉसफी है उसका पूरा डिटेल वर्णन प्राप्त होता है।
अब जो बौद्ध साहित्य था उसमें सिर्फ पाली भाषा में ही नहीं लिखा गया था। आपने पीछे देखा है, पीछे वाला वीडियो लेक्चर अगर आपने देखा होगा तो उसमें आपने हीनयान और महायान सेक्ट के बारे में जानकारी हासिल की है। तो आपने देखा कि हीनयान वाले जो थे वो एकदम से ट्रेडिशन में विश्वास करते थे, बिल्कुल रूढ़िवादी थे। लेकिन जो महायान परंपरा थी उस पर हिंदू धर्म का प्रभाव ज़्यादा था। और सबसे अच्छी बात जो थी, ये हिंदू धर्म या कोई भी धर्म हो, प्रभाव की बात नहीं की जा रही है, अच्छी जो उसकी अच्छाई थी वो ये थी कि इनके विचार खुले थे, आधुनिक विचार थे, जो कि मॉडर्न जितने भी चीज़ें हैं उन्हें एक्सेप्ट करते थे। और यही कारण था कि ये जितनी भी बाहर की अच्छाइयाँ थी उन्हें स्वीकार करते थे और ये सुधारवादी थे। इनका ये मानना था कि अगर दुख है तो उसे दूर किया जा सकता है। और इनका जितना भी साहित्य मिलता है महायान वालों का, वो संस्कृत भाषा में मिलता है, उसकी लैंग्वेज जो है वो संस्कृत है, यानी हमारी देव भाषा। हिंदी जो है वो मातृभाषा है और संस्कृत जो है वो देव भाषा है। कहा जाता है कि भारतवर्ष में पहले एकदम शुरुआत में संस्कृत ही बोली जाती थी, बाद में संस्कृत से ही अनेक भाषाओं का जन्म हुआ है, जिसमें से कि हिंदी भी एक है, और भी भाषाएं हैं। तो यहाँ पर भाषा विज्ञान नहीं पढ़ना है, कुल मिलाकर लैंग्वेज देखनी थी कि कौन सा जो लिटरेचर है वो किस लैंग्वेज में लिखा गया है। तो जो सुत्त पिटक या जितने भी पिटक हैं, त्रिपिटक हैं, उनकी लैंग्वेज है पाली, लेकिन जो संस्कृत वाली लैंग्वेज में लिखे गए साहित्य हैं वो महायान सेक्ट में आते हैं और उनका भी नाम यहाँ आप देख लीजिए, बुद्ध चरित है, इसके अलावा सौंदरानंद है और सारिपुत्र प्रकरण है, इस प्रकार के नाम मिलते हैं। वज्र सूची है और महावास्तु है। महावास्तु का संबंध जो है वो हीनयान से है, लेकिन इसमें संस्कृत लैंग्वेज का यूज किया गया है, ये थोड़ा सा एक्सेप्शन है यहाँ पे। इसमें बुद्ध के जीवन का जो पूरा वृतांत है वो वर्णित है। इसके बाद विशुद्धि मग्ग है और अंत में अभिधम्म कोश है। इस प्रकार के जो ग्रंथ हैं वो यहाँ से दिखाई देते हैं। लेकिन लिटरेचर यहीं पर सीमित नहीं है, और भी बहुत सारी जो किताबें हैं या बहुत सारे जो टेक्स्ट हैं वो इसका हिस्सा है, इसलिए अन्य वाला पार्ट भी इसमें शामिल है। तो ये पूरा बौद्ध साहित्य है। आगे चलते हैं, इसमें अगला पैराग्राफ देखते हैं। The religious text of Buddhist, यहाँ पर जो रिलीजियस टेक्स्ट थे in which the stories of previous birth of Gautam Buddha are compiled were called Jataka. Jataka ग्रंथों का यहाँ वर्णन किया गया है। तो जो जातक कथाएं होती थी उनमें क्या था, बुद्ध के पुनर्जन्म या पूर्व जन्म का पूरा वृतांत था। कहने का मतलब यह है कि गौतम बुद्ध अपने पिछले जन्म में क्या थे, किस जीव के रूप में उन्होंने अवतार लिया था और उन्होंने किस प्रकार से समाज में अच्छाई फैलाने का प्रयास किया, अपनी भली शिक्षाएं जो थी उन्हें देने का प्रयास किया। ये दिखाया गया है कि गौतम बुद्ध जो है हर अपने हर जीवन में सुधारवादी रहे हैं, यानी तत्कालीन जो बुराइयां हैं उन्हें सुधारने का प्रयास करते हैं। तो अपने किस रूप में उन्होंने क्या क्या किया ये सब जातक कथाओं में वर्णित है और जातक कथाएं कई हैं, मतलब इनकी संख्या कई है। ये आप देख रहे हैं प्रीवियस बर्थ जितनी भी गौतम बुद्ध की है वो इसमें कंपाइल की गई है। और इनकी जो लैंग्वेज है वो पाली है, जातक कथाओं की भी जो भाषा है वो पाली है। ये यहाँ बड़ी बात है, लैंग्वेज याद रखिएगा, जातक की जो लैंग्वेज है, जातक टेल्स की जो लैंग्वेज है वो पाली है। चलिए आगे देखते हैं।
अब यहाँ पर मूर्तियों का वर्णन है, जो आइडल्स होते हैं बुद्ध के, वर्तमान में हमें दिखाई देते हैं अलग अलग स्थानों पे, उसका वर्णन है। तो ये एक मुद्रा का वर्णन है। ये जो पोस्चर था ये कैसा है? भूमि स्पर्श मुद्रा। भूमि का मतलब होता है जमीन या पृथ्वी, और स्पर्श का मतलब होता है छूना। तो यहाँ पर जमीन को छूती हुई ये मुद्रा थी। अब किस प्रकार से ये जमीन को टच कर रहे हैं ये देख लीजिए। इसमें बुद्ध दिखाई देते हैं एक बैठी हुई मुद्रा में, मतलब ये सीटेड दिखाई देते हैं। और किस चीज पर ये बैठे हुए हैं? तो ये कमल के सिंहासन पर बैठे हुए हैं, जो लोटस थ्रोन है उस पर ये विराजमान है। और इनका जो राइट हैंड है यानी दाहिना हाथ है, वह एक एज ए पेंडेंट है ओवर द राइट नी। इसकी जो सिचुएशन है उसको देख लीजिए। Right hand as a pendant over the right knee reaching towards the ground. यह जो इनका हाथ है वो कैसा है? नीचे जमीन को स्पर्श कर रहा है। With the palm inward while touching the lotus throne. ये जमीन को छूती हुई, जमीन को हाथ से स्पर्श करती हुई मुद्रा है, इसीलिए इसे कहा जाता है भूमि स्पर्श मुद्रा। और इसमें बुद्ध के सिंहासन के तौर पे, उनके थ्रोन के तौर पे लोटस को यूज किया गया है, ये दिखाया गया है। In the mean time the left hand can be seen in the palm upright in his lap. और इनका जो बायां हाथ है, लेफ्ट हैंड है, वो इनकी गोद में रखा हुआ है, ऐसे गोद में अपने बाएं हाथ को रखे हुए हैं। और जो दाहिना हाथ है वो जमीन को स्पर्श कर रहा है, वही भूमि स्पर्श मुद्रा यहाँ पे बना रहा है, ये आप देख रहे हैं। This gesture represent the moment of Buddha's awakening as his claim. Claim का मतलब क्या होता है? यहाँ ये दावा कर रहे हैं, और दावा किस चीज का? ये विटनेस बनाए हुए हैं पृथ्वी को। जैसे आप किसी चीज को, किसी चीज की शपथ लेते हैं, अदालत में गीता की शपथ ली जाती है, मतलब आपके सामने गीता की पुस्तक रखी जाती है। आपने फिल्मों में बहुत देखा होगा कि मैं गीता पर हाथ रखकर कसम खाता हूँ कि मैं सच कहूँगा और सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। तो इस प्रकार का जो विटनेस है, और इसके अलावा अदालत में जो आ, मतलब कोर्ट में सुनवाई होती है उसमें विटनेस का बड़ा महत्व होता है। गवाह अगर अच्छा है तो आप जो केस है उसको जीत जाएंगे। यहाँ पर धरती को साक्षी बनाया गया है, जमीन को विटनेस बनाया गया है। धरती को माता माना जाता है और बुद्ध भी मानते थे, तो ये विटनेस बनाते हैं उसे। और माँ को विटनेस बनाना ही बड़ी बात होती है। और किस चीज का ये विटनेस बना रहे हैं? अपने इनलाइटमेंट का, यानी अपने ज्ञान का। इन्हें सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, इसकी साक्षी वो धरती को बना रहे हैं। Just before he realise the enlightenment, और ऐसा इन्होंने कब किया? Just before he realise enlightenment, मतलब ये जब इनलाइटमेंट को रियलाइज कर पाते उससे पहले इन्होंने ऐसा किया। It is believe that the, कहने का मतलब ये है कि ऐसा माना जाता है कि जो डेमोन मार है वो यहाँ पे ट्राई करता है, प्रयास करता है युद्ध करने का अपनी पूरी सेना के साथ, जो कि डेमोन्स की सेना रहती है, मतलब दानवों की सेना रहती है, ये बुरे लोग रहते हैं, इविल्स रहते हैं।
और इसमें इसकी पराजय होती है। बुद्ध के द्वारा इसे पराजित कर दिया जाता है, इस प्रकार की सूचनाएँ मिलती हैं। तो ये सब ऐतिहासिक सूचनाओं की यहाँ जानकारी दी गई है। और इनका जो स्रोत है वो क्या है, इनका सोर्स मेन रूप से जो बौद्ध साहित्य है वो यही है। मतलब बौद्ध साहित्य के रूप में हमें इसका प्रमाण मिलता है। इसमें जो भूमि स्पर्श मुद्रा है इस पे क्वेश्चन बनते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर इनलाइटमेंट से ठीक पहले उन्हें ऐसा आभास होता है कि अब उन्हें ज्ञान प्राप्त होने वाला है और उसका विटनेस वो अर्थ को बनाते हैं, धरती को बनाते हैं। और इसीलिए उन्होंने दाहिने हाथ से जो भूमि है उसको स्पर्श करके रखा हुआ है, यानी छू कर रखा हुआ है। और जो बायां हाथ है वो इनकी गोद में स्थित है और इनका जो थ्रोन है वो लोटस का बना हुआ है, पद्म सिंहासन है। इसके बाद आगे की सूचना, ड्यूरिंग द बुद्धिस्ट पीरियड, जो बुद्ध का समय था या बौद्ध काल था, उस समय some of the most important centre of learning in India, उस समय शिक्षा के महत्वपूर्ण केंद्र जो भारत में थे लर्निंग के लिए, जो मेन सेंटर थे भारत में, उसमें नालंदा का नाम आता है, विक्रमशिला का नाम आता है, आप यहाँ देख रहे हैं नालंदा विश्वविद्यालय, उसके अलावा विक्रमशिला और वल्लभी, ये सब जो सेंटर थे, यहाँ पर सिर्फ जो देशी छात्र थे, देशी छात्रों का मतलब क्या, आसपास के जो विद्यार्थी थे या भारतवर्ष के जो स्टूडेंट्स थे, वही सिर्फ यहाँ नहीं पढ़ते थे, बल्कि जो विदेशी लोग थे वो भी आकर यहाँ ज्ञान प्राप्त करते थे। मतलब ये शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र हुआ करता था। ये बड़ी बात होती है, मतलब बाहर से कोई अगर बच्चा आकर पढ़ना चाहे, या बच्चे नहीं, बड़े-बड़े जो दार्शनिक होते थे वो भी आकर यहाँ पढ़ते थे। बच्चे तो बहुत रेयर होते थे। ये ऐसे लोग होते थे जो कि अपने ज्ञान प्राप्ति की उम्र को लिमिटेड नहीं रखते थे, सीमित नहीं रखते थे। ये कभी भी जब इनके मन में आया तभी जानने के लिए वहाँ पहुँच गए। तो ऐसे बहुत सारे दार्शनिकों का नाम यहाँ आता है। और चाइना, जापान, तिब्बत या इस तरह की अदर जो कंट्रीज हैं वहाँ से लोग आते हैं, स्कॉलर्स आते हैं और यहाँ पर असली शिक्षा को प्राप्त करते हैं। तो ये शिक्षा के महत्वपूर्ण केंद्र थे। नालंदा है, विक्रमशिला है, वल्लभी है। भारत के तो विद्यार्थी यहाँ आते ही थे सीखने के उद्देश्य से, लेकिन विदेश वाले यहाँ ज़्यादा आकर्षित होते थे। इसके बाद अदर कंट्रीज में जो साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज हैं उनका नाम आता है। Some of the educational centre like Takshashila and Nalanda enjoy the status of university. इसमें से जो तक्षशिला और नालंदा है इन्हें यूनिवर्सिटी का स्टेटस प्राप्त था, मतलब इस प्रकार के जो विश्वविद्यालय के तौर पे मान्यता प्राप्त स्थान है उन्हें दिया हुआ है। तक्षशिला है और नालंदा है। हालांकि बाद में ये जो कुछ अज्ञानी लोग थे उनके शिकार हो जाते हैं और इन्हें तोड़ फोड़ दिया जाता है। कुछ बेवकूफ़ लोग होते हैं जो कि इनका पूरा विध्वंस कर देते हैं। तो ये बौद्ध शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र थे। यहाँ पर ये सारी बातें बुद्ध के संदर्भ में बताई जा रही हैं। तो बताने का कारण क्या है, ये बुद्धिस्ट पीरियड का जिक्र किया गया है। तो यहाँ जो शिक्षाएं ये लोग प्राप्त करते थे, मतलब इन शिक्षा के केंद्रों पे जो कि लर्निंग के सेंटर थे, यहाँ जो भी टीचिंग्स इन्हें मिलती थी वो क्या थी, बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई थी।
ये लोग बौद्ध साहित्य का अध्ययन करते थे, नई किताबें लिखते थे और बौद्ध दर्शन को और गहराई से जानते थे, यानी बुद्धिस्ट फिलॉसफी में यकीन करते थे। इसके बाद Nalanda was the main centre of centre for the education of Mahayana Buddhism and Vallabhi of Hinayana Buddhism. ये खास बात है, देखिए यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है। ये कहा गया है कि नालंदा ये मेन सेंटर था एजुकेशन का, सही बात है, और इसका संबंध बुद्ध से है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। लेकिन यह किससे रिले, रिलेट करता था? ये महायान बुद्धिज्म से संबंध रखता था। महायान बुद्धिज्म का जो सेक्ट था उससे ये जुड़ा हुआ था। इसके अलावा जो वल्लभी था उसका संबंध हीनयान बुद्धिज्म से था। इसके अलावा विक्रमशिला महाविहार को देख लीजिए, तो Vikramshila Mahavihara was establish by Pali king Dharmapala. ये जो पाल किंग थे, पाल राजा थे, इन्हें पाल शासक आप कह सकते हैं, धर्मपाल, इनके द्वारा विक्रमशिला महाविहार की स्थापना की गई थी। He also constructed temples and monasteries here. इन्होंने मंदिर और मठों का निर्माण भी यहाँ पर करवाया। मतलब धर्मपाल का झुकाव बुद्धिज्म की ओर था और उन्होंने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी स्थापित किया और उसके अलावा बहुत सारे मठों और मंदिरों का निर्माण भी पास में करवाया। ऐसा इन्होंने क्यों किया? मठों और मंदिरों के जरिए ये रहने का स्थान दे रहे थे, मतलब जो वहाँ पढ़ने की रुचि से आए हुए विद्यार्थी हैं वो एक जगह रुक कर रह सके, एक तरह से हॉस्टल की जो फैसिलिटी है वो दे रहे थे। इसके बाद और भी देख लीजिए, यहाँ आप नीचे वाली लाइन में देखिए, he also constructed a temple and establish by, माफ कीजिएगा, monasteries here in the middle of fifth century. अब यहाँ पर यह कहा गया है कि जो फिफ्थ सेंचुरी है यानी पांचवी शताब्दी है उसके मध्य में the university of Nalanda came into existence during the Gupta period. ये जो नालंदा यूनिवर्सिटी है इसका एग्जिस्टेंस कब होता है? ये मिडिल ऑफ फिफ्थ सेंचुरी में होता है और उस समय जो समय था, जो पीरियड था, वो गुप्त काल का था, मतलब गुप्तों का उस समय शासनकाल था, उसका यहाँ जिक्र किया गया है। फर्स्टली कुमार गुप्त प्रथम gave donation to Nalanda Buddhist Vihar and afterward Buddhagupta. सबसे पहले जो बुद्धिस्ट विहार को डोनेशन देने वाला गुप्त राजा था वो है कुमार गुप्त प्रथम। इसने पहले क्या किया, नालंदा बुद्ध विहार को या बुद्धिस्ट विहार को पहले डोनेट किया और उसके बाद बुद्ध गुप्त को ये डोनेट करता है। इसके बाद तथा, तथागत गुप्त, यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है, इसे देख लीजिए। कुमार गुप्त जो है ये सबसे पहले डोनेट करने वाला राजा होता है, फर्स्टली इसलिए यहाँ लिखा हुआ है, और ये नालंदा बुद्धिस्ट विहार को डोनेट करता है और उसके बाद बुद्ध गुप्त और तथागत गुप्त और इसके बाद बालादित्य, ये लोग भी जो हैं ये व्यक्तियों के नाम है, तो यह भी डोनेट करते हैं इस विहार को। यानी नालंदा विहार को डोनेट करने वालों की, डोनेशन देने वालों की यहाँ कमी नहीं थी और यही वजह है कि ये बहुत ज़्यादा ऊपर तक जाता है, इसकी ऊंचाइयाँ बहुत बढ़ जाती हैं, बाद में हालांकि इसका पतन हो जाता है। और इसके बाद Now Nalanda Mahavihar is a modern centre of Buddhist study which was established by Bihar government in Nalanda in the year of 1951. Bihar की सरकार ने नालंदा विश्वविद्यालय का फिर से जीर्णोद्धार किया, मतलब उस स्थान पे फिर से नया निर्माण करवाया और इसलिए उस जगह का नाम रख दिया नौ नालंदा महाविहार। नौ नालंदा महाविहार का मतलब क्या? ये नया है। नया क्यों है? क्योंकि पुराना वाला नष्ट हो चुका है, उसे तोड़ फोड़ दिया गया था। किसने तोड़ा था ये भी बताया जाएगा। और ये एस्टेब्लिशमेंट बिहार गवर्नमेंट के द्वारा कराया गया उन्नीस सौ इक्यावन में, ये आप देख लीजिए। इसके बाद ओदंतीपुर, जिसे कि उदंतपुर के नाम से भी जाना जाता है, was a prominent education centre of ancient time. यह भी उस समय का एक महत्वपूर्ण शिक्षण केंद्र हुआ करता था। इसका नाम है उदंतपुर, इसे ओदंतीपुर या ओदांतीपुर के नाम से भी जानते हैं। तो कई नाम है और एक ही जगह के नाम है, इसे कंफ्यूज मत होइएगा। यह काफी बड़ा शिक्षा का केंद्र हुआ करता था और it was situated in Magadh, now Bihar in India. मतलब वर्तमान में तो ये भारत में है ही है, लेकिन उस समय इसकी जो अवस्थिति थी वो मगध में थी। ये मगध किंगडम का हिस्सा हुआ करता था। It was establish by Pala emperor Gopal Pratham, और इसकी एस्टेब्लिशमेंट कराने वाला जो शासक था, रूलर था, वो गोपाल प्रथम था, गोपाल फर्स्ट था, जो कि पाल एम्परर था, यानी पाल वंशीय शासक था। इसके बाद चैत्य शब्द का अर्थ दिया हुआ है। चैत्य जो वर्ड है उसे यहाँ पे यूज किया गया है और उसकी जो मीनिंग है वो बताई गई है। चैत्य का वास्तविक अर्थ होता है रिलेटेड टू चिता। चिता का मतलब क्या? मतलब अंतिम संस्कार के लिए तैयार किया गया स्थान, जिस रूप में शव को अंतिम रूप से दफन किया जाता है या जलाया जाता है, जो भी उसका प्रोसेस हो, तो वो जो अंतिम स्ट्रक्चर है वो चिता कहलाता है। और यहाँ पर चैत्य शब्द उसी से बना हुआ है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर समाधि होती थी। Samadhi were built on the ground after burial of death dead bodies. जो मृत शरीर होता था उसको दफनाने के बाद उसके ऊपर एक समाधि बनवाई जाती थी। They were initially called chaitya और स्तूप। इसी को चैत्य या स्तूप कहा जाता था। और यहाँ पर बाकी जो बौद्ध आस्थावान लोग थे, यानी बुद्धिस्ट मॉन्क थे, वो प्रेयर के पर्पज से आते थे। तो ये प्रेयर वाले स्थान होते थे। और इसके उलट जो विहार होते थे वहाँ पे रहने का स्थान होता था। यहाँ पर प्रार्थना के उद्देश्य से जो बुद्धिस्ट मॉन्क हैं वो आते थे। तो पीछे बताया गया है कि चैत्य जो थे वो प्रार्थना स्थल थे, तो वहाँ कंफ्यूज मत होइएगा। चैत्य जो होते, होते थे वो एक तरह से समाधि ही होते थे, मतलब ये स्तूप के तौर पे होते थे, लेकिन यहाँ पर प्रार्थना भी की जाती थी, मतलब इनके चारों ओर इकट्ठा करके जो भीड़ है, समुदाय है, और लोग प्रेयर करते थे। आगे देखते हैं, in these samadhis residues of great man were kept safe. यहाँ पर जो महान व्यक्ति होते थे, अब महान व्यक्ति में गौतम बुद्ध भी हो सकते हैं या जितने भी उस समय के महात्मा, मतलब बौद्ध धर्म से जुड़े हुए महात्मा हैं, उनकी यहाँ पर अस्थियां, उनके जो अवशेष हैं वो यहाँ इकट्ठे रखे जाते थे। और इस वजह से चैत्य जो है, यहाँ देख लीजिए उसका कारण, therefore chaitya become the centre of worship. और यही कारण है कि चैत्य जो है वो पूज्य हो जाते हैं। शमशान की कोई पूजा नहीं करता और कब्रिस्तान की भी कोई उपासना नहीं करता।
मतलब लोग सम्मान व्यक्त करते हैं लेकिन वहाँ पूजा के उद्देश्य से तो जाते नहीं है। लेकिन यहाँ पर चैत्य का क्या हाल हुआ? चैत्य में जितने भी महान पुरुष होते थे उनकी अस्थियों को या उनके अवशेषों को इकट्ठा किया जाता था और यही वजह थी कि ये बौद्ध धर्म की आस्था का केंद्र बन जाते हैं और यहाँ पर लोग उपासना के पर्पज से, प्रेयर के पर्पज से आते हैं। The houses built near monasteries और चैत्य, चैत्यगृह वर कॉल्ड विहार। और ये जो मॉनेस्ट्रीज और चैत्यगृह होते थे, मतलब ये स्थान होते थे, इनके पास जो हाउसेस बिल्ड किए जाते थे यानी घर बनाए जाते थे उन्हें विहार कहते थे। तो कहने का तात्पर्य यहाँ मुख्य अंतर समझ लीजिए, यहाँ से यूपीएससी में क्वेश्चन बना भी था, मतलब ये यूपीएससी इस पर एक बार क्वेश्चन पूछ चुका है प्रीलिम्स में। पूछा गया था कि चैत्य और विहार में अंतर स्पष्ट कीजिए, मतलब लिखित तौर पे नहीं, वहां विकल्प दिया हुआ था, ऑप्शन दिया था। तो विहार जो है वो रहने का या टिकने का स्थान होते थे, जैसा आपने पीछे देखा, और चैत्य जो होते थे वो प्रेयर का स्थान होते थे। असल में यहाँ पर जो अवशेष थे उन्हें दफन किया जाता था या इकट्ठा रखा जाता था और लोग आस्थावश यहाँ इकट्ठा होकर प्रार्थना करते थे। ये चीजें हैं। इसके बाद मेजर जो बोधिसत्व है उनके बारे में देख लीजिए। यहाँ पर बोधिसत्व कई हुए हैं, बोधिसत्वों की संख्या सिर्फ इतनी नहीं है, लेकिन जो मुख्य है उनका यहाँ जिक्र किया गया है। तो अवलोकितेश्वर है, इसके बाद मंजूश्री है, इसके बाद वज्र वज्रपाणि है। वज्रपाणि का मतलब क्या? हाथ में वज्र लिए हुए। पाणी मतलब होता है हाथ और वज्र मतलब आप जानते ही हथियार होता है। इंद्रदेव का जो असली शस्त्र था वो क्या था? वज्र था। इसके बाद जो अगले हैं वो कौन है? क्षितिगर्भ है और अंत में मैत्रेय है। अवलोकितेश्वर, मंजुश्री, इसके बाद वज्रपाणि, इसके बाद क्षितिगर्भ और अंत में मैत्रेय। और मैत्रेय है कौन? तो ये फ्यूचर के बोधिसत्व हैं। वैसे तो जितने बोधिसत्व हुए हैं वो बुद्ध का पूर्व जन्म है, मतलब पहले वाला जो उनका समय था उसके रूप में दर्शाए गए हैं जातक टेल्स में। लेकिन यह जो मैत्रेय है इनके भविष्य में जन्म लेने की संभावना है, मतलब ये भविष्य में फ्यूचर में पैदा होंगे ऐसा कहा जाता है, और यह भी समाज को एक नई दिशा दिखाएंगे ऐसी लोगों की मान्यता है। ये कुछ है। और इसके अलावा जो पैट्रॉन किंग्स थे, मतलब बुद्धिज्म में जिनकी आस्था थी, उन्होंने अडॉप्ट किया या नहीं किया ये अलग बात है, लेकिन वह आस्था रखते थे, उनका नाम यहाँ दिया हुआ है। तो देख लीजिए, कुछ राजाओं के नाम है और कुछ डायनेस्टीज के नाम है, मतलब पूरी की पूरी जो डायनेस्टी थी वही इन्हें पूरी तरह से समर्पित हो गई थी। तो बिंबिसार है, बिंबिसार और अजातशत्रु दोनों ये मगध के किंग थे। इसके बाद आप देख लीजिए प्रसेनजीत है, प्रसेनजीत जो है ये कोसल किंग है। इसके बाद उदयन है, ये वत्स के राजा थे। उदयन और उदयन दो नाम है, तो यहाँ उदयन है, ये उदयन जो है ये वत्स के किंग है। इसके बाद प्रद्योत का नाम आता है जो कि अवंती के राजा थे, ये सब पैट्रॉन थे बुद्धिज्म में। इसके बाद अशोक और इसके बाद दशरथ, अशोक और दशरथ जो कि मौर्य कुल से संबंधित थे, मौर्य डायनेस्टी आगे दिया हुआ है, यह भी पैट्रॉन थे। अशोक का तो काफी नाम है। इसके बाद कनिष्क, कनिष्क की भी आस्था बौद्ध धर्म में थी, शुरुआत में नहीं थी लेकिन बाद में ये झुक जाता है बौद्ध धर्म की ओर। और अंतिम जो बुद्धिस्ट काउंसिल है फोर्थ वाली, वो इसी के समय में इसी के शासन क्षेत्र में होती है।
इसके बाद हर्षवर्धन जो कि पुष्यभूति डायनेस्टी से रिलेट करते थे, वो भी इसमें झुके हुए थे। और इसके बाद साहसी डायनेस्टी, साहसी डायनेस्टी के बारे में आपने सुना है, जो अरबों की सिंध विजय वाला वर्णन था, उसमें चच नाम का ब्राह्मण इसी साहसी डायनेस्टी को रिप्लेस करता है और वहां पे चाच राजवंश की स्थापना करता है। तो यह जो थे यह भी पैट्रॉन किंग थे बुद्धिज्म के। और अंत में पाल डायनेस्टी आती है। यह जो पाल शासक थे इनका भी पूरा झुकाव बुद्धिज्म की ओर था और इसमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो कि महावीर को भी समर्पित है और बुद्ध को भी समर्पित है, मतलब उनका जैनिज्म में भी यकीन है और बुद्धिज्म में भी है, दोनों में ये भरोसा करते हैं। तो यहाँ तक हमने जो बौद्ध धर्म है उसके लिटरेचर को देखा और उसमें जो बोधिसत्व आ रहे थे उन्हें देखा, चैत्य और विहार का अंतर समझा और अंत में जो पैट्रॉन किंग बुद्धिज्म से जुड़े हुए हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।